तो आपको बता दें कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण आज संसद में वित्त वर्ष 2022-23 का बजट पेश करेंगी। वित्त मंत्री सीतारमण उनका चौथा बजट पेश करने वाली हैं। ये बजट कोरोना महामारी की तीसरी लहर के प्रकोप के बीच आ रहा है। इस कारण बजट के खास होने की उम्मीद की जा रही है। तो इस बजट पर पूरे देश की नजरें भी टिकी हुई है। एक तरफ जहाँ व्यापारी व्यापार में राहत की उम्मीद लगाए बैठे हैं, तो वहीं आम आदमी को महँगाई से राहत मिलने की आस है। जबकि एक नौकरी पेशा को बजट से आयकर में छूट की उम्मीद है। और इधर बजट पेश करने से पहले वित्त मंत्री राष्ट्रपति से मुलाकात करेंगी, तो वहीं राष्ट्रपति से मुलाकात के बाद बजट को कैबिनेट की बैठक में स्वीकृति दी जाएगी। तो आपको बता दें कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण राष्ट्रपति से मिलने के लिए निकल चुकी हैं।
के बाद में तैयारी होती है।
आज वित्त वर्ष 2022-23 का केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण अपना चौथा बजट पेश करेंगे।
तो निश्चित तौर से अगर हम तैयारी के बाद में एग्ज़ाम के लिहाज से बात की जाए तो
बजट से पहले वित्त मंत्री राष्ट्रपति से मुलाकात करने के लिए निकल चुकी हैं। आपको बता दें कि करीब 11 बजे के आसपास वित्त मंत्री संसद में बजट पेश करेंगे।
लोगों की प्रतिक्रियाएँ क्या
तीसरी लहर में इनकम टैक्स के फायदेमंद वेरिएंट की आस। कोरोना की तीसरी लहर के बीच आज वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण आम बजट पेश करेंगी। सुबह दस बजकर दस मिनट पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में होने वाली केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में शामिल होंगी। इस बैठक में बजट को औपचारिक मंजूरी मिलेगी। इस बीच वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने कहा है कि वित्त मंत्री हर क्षेत्र की जरूरतों के मुताबिक समावेशी बजट पेश करेंगी। आज के बजट से किसानों सहित सभी सेक्टर को उम्मीद रखनी चाहिए। महामारी के दौरान लोगों की जिंदगी बदली और जरूरतें भी बदली है। ऐसे में इस बजट से उम्मीदें भी कुछ अलग हैं। महामारी के दौर में पेश किए जा रहे बजट की बातें इसी दौर की भाषा में आपको बताएँ। सबसे बड़ी उम्मीद इनकम टैक्स की राहत वाली वैक्सीन यानी कि टैक्स फ्री इनकम का दायरा बढ़ना चाहिए। ऐसी एक सर्विस सेक्टर के हर वर्ग को उम्मीद है। किसान, छोटे मंझोले व्यापारी और टूरिज्म सेक्टर को भी स्पेशल पैकेज की आस है। युवाओं को रोजगार का सपोर्ट चाहिए तो इंडस्ट्री को लोन, टैक्स जैसे प्रोसेस में रिलैक्सेशन। मोदी सरकार का दसवां और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण का यह चौथा बजट है। लोग चाहते हैं कि टैक्स फ्री इनकम का दायरा बढ़ाया जाए। 2014 में इनकम टैक्स की छूट 2 लाख से बढ़ाकर 2.5 लाख की गई थी, इसके बाद ये नहीं बदली। 2020 में नई व्यवस्था आ गई, इसे ज्यादा लोगों ने अपनाया नहीं, इसमें सेविंग्स पर छूट नहीं थी।